आज हम कैस्ट बूक में question number three शोल करेंगे गत्री एन फॉर इस वीडियोलक्जन में देखो बच्चो आपने previous वीडियो में question number one or two को सोब कर लिया होगा अब question number three and four Dikai Goja मेंसे हम सोल करेंगे बच्चो देखो बच्चो मैंने already फॉरमец भू जो करिलिया है ये ना अब direct question solve करेंगे आपको format cashbook का इसलिए format की discuss नहीं करेंगे हम directly question 3 single column है है ना single column में एक ही column होगी amount की तो आपको यहां दिखता है next यहां पे देखो यह दिया हुआ है 2017 सेवन्टीन फेब फर्स्ट मिस्टर विपीन कमंस्द बिजनस विट केश टू लेक देखो बच्चो बिजनस स्टार्ट करते है तो बिजनस में केश इंटोड्यूस होता है बाई ओनर इसलिए हम उसको क्यापिटल कहते है और कम डेबिट से लिखेंगे केश अकाउंट में केश बुक में डेबिट से लिखेंगे टू क्यापिटल अकाउंट अमाउंट बच्चो टू लेक बच्चो इस तरह से लिखेंगे अमाउंट टू लेक नेक्स रहे ओपन बेंक account and deposit आपने bank account open किया cash deposit करके तो उसकी general entry कैसे होगी बच्चो general entry आती है न easily तो bank account debit to cash to cash मतलब cash credit हुआ तो cash में credit है लिखना है date 2017 February 3rd लिखना है by bank account amount है बच्चो 75,000 ओके बच्चो I hope कि यह समझ में आ गया होगा आपको general entry को यहाँ पर post करना है बच्चो next purchase good for cash purchase good for cash हमने good purchase किया तो purchase account debit two cash है ना तो two cash मतलब cash credit हुआ तो cash में credit side लिखना है case goes out मतलब credit side favor five विखना है बच्चेज़ अकाउंट अमाउंट बच्चो 30,000 ओके बच्चो next purchased goods इतना ही लिखा है तो again वो कैसी consider करेंगे बच्चो 7 number per by purchase account amount बच्चो 15,000 ओके बच्चो next देखो next क्या है purchase goods from सूरियकांथ हमने सूरियकांथ से purchase क्या goods वो credit purchase है बच्चो तो credit purchase case book में entry ने होती वो purchase book में चली जाएगी ओके बच्चो I hope कि आपको समझ में आ गया है है ना क्यूंकि credit and trade के हमें case book में record नहीं करनी है इसमें shift और shift cash entry ही record होगी cash payment या cash receipt ओके बच्चो नेक्स्ट टेन नमबर स्वरी ट्वेल नमबर पेड़ टू सूरियकांथ थर्टी एट थाउजन पेड़ टू सूरियकांथ अमें यहाँ पे टू थाउजन का डिसकांट ने है जो 1200 का डिसकांट मिला है उसका कुछ नहीं करना है सिर्थ सूरियकांथ को पेड़ किया न वही है न एंट्री नमबर ट्वेल डेट नमबर ट्वेल बाइड शूरियकांथ अमाउंट कि ठ्वेल जूरिएट ए हैं यहाँ पर ट्वेल अंडर्ड का डिसकांट है उसका एंट्री यहाँ पर नहीं करनी है बचो है ना वो जर्दस प्रॉपर में चलिजाएगी क्योंकि और यहानप डिसकांट का कुलम है नहीं तो हमें यह एंट्री नहीं करने बच्चो है ना I hope कि आपको समझ में आ गया होगा नेक्स देखें बच्चो पेड वेजिस इन केस्स तो 15 डेट की एंट्री 15 डेटी एंट्री पेमेंट करते हैं तो क्रेड़ेट राइट बाइड वेजिस अकाउंट अमाउंट बच्च 22500 इस तारएं नेक्स एंट्री है वारी नेक्स एंट्री देखेंगे 16 पेड एड वेजिस ही बोलेंगे बच्चो कैजिल मतलब कभी गभी लेबर को हम बुलाते हैं और काम करुआते हैं ना क्यों लेबर होगा पर्मेडन लेबर नहीं है कभी के बार उसको पेमेंट करते हैं यह नहीं बुलाते हैं वर्क करने के लिए तो केजियो लेबर तो केजियो लेबर की एंट्री यहां पर देखो बच्छो 16 नंबर वहाँ पर लिखेंगे बाई वेजिस अकाउंट अमाउंट बच्छो 1500 है ना नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर सोल गुड्स तू राज फोर कैस हमने गुड्स सोल्ड किया देवराज को सोल्ड किया कैस में एट्टीर थाउजन का या लिखेंगे टू सेल्स पाल्टि का नाम नहीं रिखना की इसी ट्रांजेक्सन हैए टेस्ट्रंजेक्टि अच्ट्रों कान का नंव नहीं आ था टू सेल्स हैंच अकाउट अमाउंट एट्टी थाउजंट इंए ओके बच्छो next 20 के बाद 25 paid electricity bill in cash 12,000 हमने electricity bill pay किया बच्छो तो 25 date में buy electricity bill account amount कितनी बच्छो 12,000 ओके बच्छो next withdraw cash form from bank हमने bank से withdraw किया तो देखो बच्छो 26 एंट्री 26 date की एंट्री हमने bank से withdraw किया तो हमारे पास amount तो आएगी case आएगी ही तो हम debit share record करेंगे to bank general entry होगी case account debit to bank है ना bank से कितना withdraw किया बच्छो 40,000 40,000 ओके बच्छो अब next entry 27 में दो एंट्री दिवी है received cash sales का तो यहाँ पे 27 to sales account amount बच्छो 5000 है ना और pay to miscellaneous expenses मतलब कि century expenses किया होगा तो उसके लिए हमने payment किया बच्छो 500 का है ना तो हमने payment किया यहाँ पे 27 date है ना payment में हम क्या लिखेंगे 27 यहाँ लिखेंगे by miscellaneous expenses देखो बच्छो miscellaneous expenses मतलब क्या जो छोटे मोटे expenses करते है ना business में वो उसमें miscellaneous expenses सब आ जाते है यहाँ पे 500 ओके बच्छो तो इस तरह से आपको entry करनी है बच्छो अब देखो बच्छो किस तरह से balancing करेंगे आपको पहले से ही मैंने बता दिया है है ना सबसे पहले आपको debit का total करना है credit का बाग में पहले debit का total debit का total 3,25,000 अच्छा बचो यहाँ पे 3,25,000 को put up करेंगे यहाँ पे 3,25,000 debit का total आया अब credit side में यह पे put up करेंगे इन में से यह सब amount minus करेंगे तो आपको amount मिलेगी total 1,29,700 आप minus करके दिखना तो यह amount बनेगी यहाँ पे बच्चो फेब में 28 या 29,28 date last date होती है तो यहाँ पे 28 यहाँ पे लिखेंगे by balance carry down यह हमारी balance से बच्चो लास्ट date की अब जो date आएगी March 1st को इसको कहेंगे by to balance brought down और 1,29,700 यह closing balance थी बच्चो next year की opening next month की opening balance बच्चो इस तरह से आपको इस question को solve करना था बच्चो एकदम यह question easy है इसमें कुछ problem नहीं होनी चीए बच्चो है ना वे question number था हमारा third question दिखें गोहल में से अब solve करेंगे question number 4 तक बच्चो format ready है मैं adding डाल देता हूँ यहाँ पे alef का छोटा ही करना है बच्चो inside credit or inside debit case in hand अब देखो case in hand मतलब पहले से ही business start होगा और हमरे पास case पड़ी है है ना तो यहाँ पे date लिखेंगे 2016 December 1st अब सांती समझ ना बच्चो case in hand मतलब already balance पड़ी है हमारे पास यहाँ लिखेंगे टू balance ब्रोट डाउन 25,000 ओके बच्चो 25,000 अब देखो case sales 40,000 हमने case sales किया है यहाँ पे टू नंबर यहाँ लिखेंगे बच्चो टू अच्छ अकाउंट अमाउंट 40,000 लेकिन उसने 6% 40,000 लेकिन 6% CGST, HGST भी अमने customer से collect किया होगा तो यहाँ पे date तो same होगी second date ही है है ना तो यहाँ पे लिखेंगे आउट्पूट अउट्पूट CGST अकाउंट टू आउट्पूट SGST अकाउंट दोनों में 2400 यह यह GST के साथ बच्चो है अगर हमने collect किया है तो उतनी अमाउंट GST के साथ अमाउंट आएगी लेकिन टोटल अमाउंट हमें कितनी आई 40 प्लस यह दोनों इसका मतलबी हुआ 44,800 अमाउंट आई लेकिन उसमें सेल्स का कितना इमाउंट है 40,000 और यह दोनो GST के अमाउंट कितनी है 24,000 तो यह आपको अलग-अलग शो करना पड़ेगा बच्चो है ना ब्रेकेट में GST दिया है ओके नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फोर्थ नमबर Receive from X on behalf of Y देखो बच्चो हम X से रुपे अमाउंट पेमेंट माग रहे हैं लेकिन उस Y पेमेंट करके गया तो हमें यहाँ पे फोर्थ नमबर में जो एंट्री डालनी है 2 जिसकी अमाउंट आई ना उसका ही अम नाम लिखना है हम किस से माग रहे हैं X अकाउंट X अकाउंट कितने माग रहे थे Sorry, Y अकाउंट Y से हम टोटल अमाउंट 4000 माग रहे हैं तो वो कोन देखे गया अब खोष वो X देखे गया हमें मिली X से लेकिन कौन से भी आप में किसके भी आप में वाई के अभी है आपने है ना तो हम वाई ही लिखेंगे यहाँ पे और 4000 नेक्स बच्चो पेट टू सॉमपाल पेट टू सॉमपाल तो यहाँ पे जो पेमिट किया सॉमपाल को वो कॉंसिडेट है नाइन तो यहाँ पे लिखेंगे बाई सॉमपाल अकाउंट कितना पेमिट किया बच्चो हमें डिसकाउंट दी देखना नहीं है तो 4900 का पेमिट हुआ बच्चो 4900 का पेमिट होगा नेक्स देखेंगे बच्चो received from विजय कुमार हमें अमाउंट मिली 12 डेट की किसे मिली विजय कुमार छे तो विजय अकाउंट अमाउंट बच्चो 7800 नेक्स अमें दिया है ब्रोट नेक्स्ट डेट है बच्चो 20 ब्रोट गुड्स फोर केस्ट सीजेस्ट इसजेस्ट शिक्स परसंट 20,000 अब अब यहां पे 20 डेट है बच्चो 20 नंबर की डेट यहां पे लिखेंगे बाई परचेज 20,000 और यह 20 में और दो एंट्री करने पड़ेगी बाई इन्पूट CGST आपको अकाउंट लिखना है बिजय और बाई इन्पूट SGST अकाउंट अमाउंट बच्चो यहां बच्चो नेक्स्ट पेड़ कार्टेश पेड़ कार्टेश तो यहां पे देखो 21 में बाई देखो कार्टेश की अमाउंट कितनी है कार्टेश अकाउंट अमाउंट है 1000 बच्चो यह 1000 लेकिन उसके साथ हमने पे क्या होगा इन्पूट CGST और और क्या पे क्या होगा इन्पूट SGST अमाउंट कितनी बच्चो अमाउंट अमाउंट यहां पे 6% है 6% के इसाब से 60 और 60 के बच्चो नेक्स है 21 की दूसरी हंटी रिमिटेट टू धरम विर एंड डिस्काउंट अलाउंट बाई हिम अच्छा हमने अमाउंट रिमिटेट मतलब हमने भेज दी अमाउंट और फ्रॉम बाई हिम अमने देखो बच्चो धरम धरम भीर धरम भीर से विट्च किया होगा और उसको अमाउंट देने थी तोटल कितनी अमाउंट देने थी बच्चो यहां वन थाउजन एट एटी हमने रिमिटेट की मतलब प्वेमेंट किया है ना अर उसने डिसकाउंट अलाउट बाई हिम उसने discount दिया तो हमने कितनी amount send की होगी 1880 यहाँ पर date लिखेंगे again 21 by dharam account 1880 next discount लिखना नहीं बच्चो next हमारी entry है next entry होगी 23 की देखो 23 में 23rd entry में हमें क्या बोला है की received money order from Mohan received money order from Mohan मतलब 25 में to Manoj account money order मिला मतलब हमें post office जाके उसकी amount मिलेगी यहां post main हमारे घर पे आके amount देखे जाएगा और sign करके वो amount confirm करके देखे जाएगा बच्चो तो money order मतलब क्या कि कोई भी post के थुरू हमें amount मेलती है उसका money order कितने का था बच्चो money order 500 का था ओके बच्चो नेक्स्ट है 27 नमबर की borrow from borrow from borrow from महाबीर तो हमने borrow किया मतलब क्या बच्चो हमने amount ली होगी यह ना तो date है 27 27 to महाबीर to महाबीर account amount कितनी borrow गी मैंने बच्चो 7500 अगर हम किसी से borrow लेते तो case तो हमारे business में आएगी बच्चो ना तो amount borrow from महाबीर to महाबीर account 7500 क्योंकि हमारे case तो आएगी next बच्चो next देखो तो 29 की received from भुषन 3900 तो हमें मिला है 29 date को to भुषन account 3900 ओके बच्चो दूसरा pay to ललिद 2700 full settlement तो यहाँ पर date है हमारी 31 की by ललिद by ललिद अकाउंट 2700 क्योंकि वो 23000 उसको pay करना था लेकिन हमने pay कितना के बच्चो 2700 अच्चा अब देखो बच्चो यह पूरे transaction हो गया आपको double line और यहाँ पर इस तरह से double line अब देखो बच्चो अब debit side का पहले total करेंगे debit side का जो भी total आपको credit side का case book में कभी भी total नहीं कर रहा है debit side का ही total करना है बच्चो क्योंकि कभी भी आपकी balance कभी भी आपकी balance negative नहीं हो सकती इसका मतलब भी हुआ credit side आपको total करना ही नहीं है total पहले किस side करना है debit side बच्चो तो इसका total आया 93 500 93 500 ओके बच्चो अब देखो इन में से आपको minus करना है जो भी amount credit side है उसको minus कर देना बच्चो है ना आपका total आएगा माइनस करने के बाद total यहाँ पे जो balance बचेगी वो 60,500 है एक बार आप भी correction कर लें ना बच्चो इस तरह दोनों साइट कुछ कर देखो सकती है लेकिन amount आ ही जाएगी इसमें कुछ problem नहीं है तो यह balance है न बच्चो यह balance वो 31 date की है न December की 31 date की यहाँ पे transaction कितने भी हो लेकिन यहाँ पे जब balance लिखते होना बच्चो तो last date ही लिखनी है क्योंकि closing balance end of month की होती है तो आपको end of month का मतलब 31 December क्या लिखना है by balance carry down यह हमारी closing balance हुई दूसरे month first January मतलब की यहाँ पे लिखेंगे 2017 January 1st तो यहाँ लिखेंगे to balance ग्रोट डाउन 60,500 I hope कि आपको समझ में आ गया होगा देखेंगे बच्चो इसमें एक था एक entry थी उसमें कौन से वाली 21 वाली sorry 23 वाली 23 यह वाली तो यह entry बच्चो 20 धरम वीरवारी entry है वो उसको पेमेंट के आमने 18 तो यहाँ पे एक word लिखा था रिमीटेड रिमीटेड मतलब हमने amount sent कर दी उसको payment करने के लिए है ना तो यह 23 वाली entry में आपको जो word दिया है उसको ध्यान दखना बचो है ना रिमीटेड मतलब हमने उसको payment कर दिया दरव्य को किसी के रिमीटेड मतलब sent कर दी किसी को I hope कि आपको यह पूरा question समझ में आ गया होगा यहाँ पे 23rd entry है यह 21 की दो entry है ना उसके बाद 23rd और 31 है तो I hope कि आपको यह पूरे का पूरा question समय में आ गया होगा ना अगर कुछ भी प्रोब्लेम में तू live session में हम उसको discuss कर लेंगे बच्चो ओके थेंक यू बच्चो टेक केर